Hello and welcome to Telly Talkies. Bigg Boss season 18 के घर के अंदर नॉमिनेशन के टास्क की पूरी डिटेल्स आ गई हैं। बिग बॉस ने यहाँ पर रजत दलाल, जो कि घर का टाइम गॉड है, उसको पावर दी और उसके लिए एक दावत अरेंज की। इस दावत में घर वालों को मौका दिया जाएगा रजत दलाल को खाना खिलाने का, और ऐसे में जिसका खाना रजत को पसंद आएगा वो शख्स उतना ही nominate कर पाएगा। यहाँ पर दिग्विजय ने nominate करा सबसे पहले vivian Dsena को, तो वहीं श्रुतिका को अविनाश ने nominate करते हुए कहा कि ये डबल ढोलकी है, मेरे रहते हुए ये यहाँ पे रानी नहीं बन सकती। तो वहीं vivian Dsena ने तो हद ही पार कर दी। vivian तो जाकर rajat के पास कुर्सी पर ही बैठ गया और कहने लगा कि असली तो मैं ही हूँ, टाइम गॉड, तू तो टाइम बीइंग है। तो वहीं श्रुतिका ने कशिश को nominate करा, उसके हाथ पर उसका नाम लिखा। आपको बता दें कि यहाँ पर चाहत पांडे ने भी बड़ा गेम खेलते हुए चाहत ने nominate कर दिया vivian Dsena को और ये कहा कि ये अपने आप को इस घर में सुपीरियर समझते हैं और ये समझते हैं कि ये इस घर में सारी पावर रखते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इनको पता होना चाहिए कि इनकी हरकतें भी लोगों को बुरी लग सकती हैं। आपको बता दें कि vivian nominate हो चुका है। तो वहीं चाहत पांडे के बाद यहाँ पर शिल्पा ने nominate करा करण को और यहाँ पर करण और शिल्पा के बीच में बहुत बड़ी लड़ाई भी हुई। vivian हंसने लगा। करणवीर मेहरा ने बग्गा को nominate करा और कहा कि इनका बहुत टाइम से इस घर के अंदर गेम चल रहा है, जो कि कुछ है नहीं, अब इनको जाना चाहिए इस घर से। बग्गा ने कहा तेरा भी गेम क्या ही है, तेरे को भी तो सुना दिया। करण ने कहा तभी तो मैं जाग चुका हूं, तुम भी जाग जाओ। अब यहाँ पर rajat दलाल ने अपनी इस पावर को एंजॉय करते हुए सबसे ज्यादा जो वोटिंग की पावर दी वो दी दिग्विजय को। जी हाँ, दिग्विजय और श्रुतिका ने वोटिंग के राइट्स को एंजॉय करते हुए सबसे ज्यादा नॉमिनेशन करे हैं। अब हम आपको बताते हैं कि कौन-कौन हुआ है nominate. तो यहाँ पर जो लोग nominate हुए हैं वो है vivian, Alice, Avinash, Digvijay, कशिश, चाहत और करणवीर। जी हाँ, सात लोग nominate हुए हैं। और अगर देखा जाए इस नॉमिनेशन को तो लग रहा है कि घर से जिसका पत्ता कटेगा वो होगी एलिस। टूटेगा ग्रुप vivian Dsena का। आप क्या कहेंगे? कमेंट्स में आप अपनी राय हमें ज़रूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।